स्वयंसेवकों की प्रतिभा को विकसित करना।
Volunteers.
सबसे पहले हमें प्रतिभाशाली लोगों को शामिल करना होगा और इसलिए हम चर्च के लिए दर्शन को परिभाषित करते हैं और हम चर्च के अगुओं के लिए दर्शन को परिभाषित करते हैं।
And we define the vision
जो लोग अगुआ हैं, पास्टर या अगुआ नहीं, लेकिन जो लोग अगुआ हैं और जिनके पास नेतृत्व का वरदान है, वे उत्साहित होंगे क्योंकि वे समझते हैं कि दर्शन क्या है।
People who are leaders, they may not be the pastoral leader, but people who are leaders will be enthusiastic because they understand what the vision is.
और फिर पास्टर दर्शन को स्पष्ट करता है।
Then the pastor clarifies the vision,
वह अन्य अगुओं के साथ दर्शन को स्पष्ट करता है।
clarifies the vision with other leaders.
और फिर वह दर्शन को कार्य रूप देता है तो दर्शन को परिभाषित किया जाता है, इसे स्पष्ट किया जाता है और फिर इसे कार्य रूप दिया जाता है।
And then he casts the vision. So the vision is defined, clarified, and then it's cast in In other words, the pastoral leader is telling about it, explaining what it is, convincing people the way God is leading the church.
दूसरे शब्दों में पास्टर या अगुआ इसके बारे में बताता है, समझाता है कि यह क्या है और वह लोगों को यह विश्वास दिलाता है कि परमेश्वर इस चर्च का इसी तरह से नेतृत्व कर रहा है। नंबर दो पर आगे बढ़ते हैं, प्रतिभाशाली लोगों का पोषण करना।
Moving on, number two, nurturing gifted people.
इस पर ध्यान दें, अक्षर ए, अगुवे ही अगुओं को आकर्षित करते हैं।
Notice this. Letter A, leaders attract leaders.
दूसरी बात, हम किसी और को ज़िम्मेदारी नहीं देते हैं।
Secondly, we do not give the responsibility to someone else.
दूसरे शब्दों में, बड़े दर्शन को परिभाषित करने का काम चर्च के अगुए को दी जाती है, किसी और को नहीं।
In other words, defining the large vision is given to the leader of the church, no one else.
सेवकाई के उपबिंदु।
Subpoints of the ministry will be given vision.
छोटे क्षेत्रों में दर्शन उन अगुवाओं द्वारा दिया जाता है, लेकिन समग्र दर्शन पास्टरीय अगुआ द्वारा ही दिया जाता है।
Smaller areas will be given by those leaders, but the overall vision is given by the pastoral leader. The pastoral leader, the visionary leader, knows what motivates people and is always in the process of developing people according to what their gift is.
दूरदर्शी अगुआ यह जानता है कि लोगों को क्या प्रेरित करता है और वह हमेशा लोगों को उनकी प्रतिभा के अनुसार विकसित करने की प्रक्रिया में सक्रिय रहता है। दूसरे शब्दों में, यदि आपके पास दया का वरदान है, जो एक एक के प्रति की जाने वाली वरदान है, मदद का वरदान है, जो एक एक के प्रति की जाने वाली वरदान है तो मैं निश्चय ही आपको पढ़ाने के लिए नहीं कहूँगा, क्योंकि आपकी सेवकाई समूह के लिए नहीं है, ये लोगों के लिए व्यक्तिगत आधार पर है।
In other words, if you have the gift mercy, which is a one-on-one gift, the gift of help, one-on-one gift, I'm probably not going to be teaching you Your ministry is not to When we nurture gifted people, we appreciate different styles.
जब हम प्रतिभाशाली लोगों का पालन पोषण करते हैं, हम विभिन्न शैलियों की सराहना करते हैं।
Not all of us minister in the same way.
हम सभी एक ही तरह के सेवक नहीं हैं, हम सभी एक ही तरह से नहीं पढ़ाते, हम सब एक ही प्रकार से उपदेश नहीं देते हैं, हम सभी एक ही तरह से दया व्यक्त नहीं करते।
Not all of us teach in the same way. Not all of us preach in the same way. Not all of us express mercy the same way.
लेकिन फिर से यहाँ स्पर्श का विषय है।
Once again, here's our issue of we make success stories out of them.
हम उनसे सफलता की कहानियाँ बनाते हैं, हम लोगों को यह समझने में मदद करते हैं कि ये लोग हमारे चर्च के भविष्य के लिए महत्वपूर्ण हैं।
We help people understand that these people are vital to the future of our church.
प्रतिभा को सर्वाधिक बढ़ाना, हम दूसरों को कैसे प्रेरित करते हैं, हम में से जो पास्टरीय नेतृत्व में हैं वे दूसरों को कैसे उत्साहित करते हैं।
Maximizing gifting. How do we stimulate others? How do those of us in pastoral leadership stimulate others? By way of introduction, and I've said this before, we have to know ourselves.
परिचय के तौर पर, और मैंने यह पहले भी कहा है, हमें स्वयं को जानना होगा।
We have to know what our vision quotient is.
हमें यह जानना होगा कि हमारा दर्शन कोशेंट क्या है। क्या परमेश्वर ने मुझे वरदान दिया है, और क्या उसने मुझे सौ के चर्च, दो सौ के, पाँच सौ के या हज़ार के चर्च का नेतृत्व करने का दर्शन दिया है?
Did God gift me, and did He give me the vision to lead a church of 100, 200, 500,
हम में से प्रत्येक कुछ अलग तरह से बने हैं और हमें अपने वरदानों का ईमानदार मूल्यांकन करना होगा।
Each of us are built differently. We have to stop honestly judging our gifts.
और अब कौन, क्या, कब, क्यों और कहाँ।
And then who, what, when, why, and where. Uh, I have the word player or position.
मेरे पास दो शब्द हैं, खिलाड़ी या स्थान।
And think about football team for just a moment.
एक फुटबॉल टीम के बारे में सोचें। जैसा कि हम टीम को एक साथ रख रहे हैं, क्या हम सिर्फ गोलकीपर की तलाश कर रहे हैं या हम अच्छे खिलाड़ियों की तलाश कर रहे हैं?
As we're putting the team together, are we just looking for the goalie or are we looking for good players? And I say we're looking for good players, so we don't just have our goalie.
और मैं कहता हूँ कि हम अच्छे खिलाड़ियों की तलाश कर रहे हैं, इसलिए हमारा ध्यान सिर्फ गोलकीपर पर नहीं, बल्कि हमें उन लोगों की भी आवश्यकता है जो रक्षा पंक्ति में खेलेंगे।
We also need those We also need, need those
हमें उन लोगों की भी आवश्यकता है जो दूसरे गोल पर आक्रमण करेंगे। हम सिर्फ एक व्यक्ति की तलाश नहीं कर रहे हैं, हम खिलाड़ियों की तलाश कर रहे हैं, सिर्फ एक स्थान को भरने की नहीं।
so we're not just looking for one person. Players, not just fill. Secondly, we need to be explicit in recruiting people for leadership.
दूसरा, हमें नेतृत्व के लिए लोगों को भर्ती करने में स्पष्ट होना होगा। हमें उन्हें यह बताना होगा कि इस सेवकाई में किस परिपक्वता स्तर की आवश्यकता है।
We need to tell them what maturity level is needed in this ministry.
हमें उन्हें यह बताना होगा कि कौन से वरदान मिश्रण की आवश्यकता है।
We need to tell them what
हमें उनके प्रति ईमानदार रहने की आवश्यकता है।
and we need to be honest with them. We need to tell them about the demands on their time.
उन्हें समय की आवश्यकता के बारे में बताना होगा।
I'll say it again.
मैं इसे फिर से कहूँगा, हम लोगों का समय बर्बाद नहीं कर सकते।
We cannot waste people's time.
हमें लोगों के समय के प्रति संवेदनशील होने की आवश्यकता है।
Sensitive
आगे बढ़ते हुए हम कार्यक्रम और प्रशासन के बारे में बात करते हैं।
Moving on, we talk about program and administration. We say this is a ministry program, and this is how we will administrate How those with the gift of administration will help to touch the lives of others.
हम कहते हैं यह सेवकाई कार्यक्रम है और इस प्रकार से हम इसे प्रबंधित करेंगे और इस प्रकार से वे लोग जिनके पास प्रबंधन का वरदान है आपको दूसरों के जीवन को छूने में मदद करेंगे। हम उन्हें यह समझाते हैं कि पास्टरीय देखभाल और अनुशासन महत्वपूर्ण है, तो हम उन्हें यह बताते हैं कि हम चाहते हैं कि वे लोगों को अनुशासित करें क्योंकि वे पास्टरीय देखभाल व्यक्त करते हैं और हम उनसे बहुत ज़्यादा अपेक्षा नहीं करते हैं।
Explain them to them pastoral care and discipling is important. We tell them that we want them to be discipling people. And then we do not assume too much of them. We give them time to
हम उन्हें उस जिम्मेदारी में बढ़ने के लिए समय देते हैं। सेवकाई सीखने में समय लगता है।
time to learn ministry.
सेवकाई में कैसे आगे बढ़ना है यह सीखने में समय लगता है।
Time to learn
कुछ महत्वपूर्ण सिद्धांत।
some important principles. Be clear on the ministry's goals, ministry's purpose, result.
सेवकाई के लक्ष्यों, सेवकाई के उद्देश्य और अंतिम परिणाम को स्पष्ट रूप से जानें।
In other words, if we're talking secondary students or high school students, we say in the United States, we would say this is what we want to accomplish.
दूसरे शब्दों में, यदि हम माध्यमिक या उच्च विद्यालय के छात्रों से बात कर रहे हैं, जैसा कि हम अमेरिका में कहते हैं, हम यही कहेंगे कि हम यही चाहते हैं, इस सेवकाई में हम इसे पूरा करना चाहते हैं।
This is what we want to
हम इस बारे में बहुत स्पष्ट हैं और इसके अंत में यह इस तरह दिखेगा।
We're very clear about this. And at the end of it, this is what it looks like.
हम अपेक्षाओं का संचार करते हैं, हम स्पष्ट अधिकार देते हैं।
Communicate the expectations. We give clear authority. I talked earlier about roles,
मैंने पहले भूमिकाओं, नियमों और रिश्तों के बारे में बात की थी। डैलस थियोलॉजिकल सेमिनरी के डॉक्टर हावर्ड हेनरिक्स ने कहा कि हम भूमिकाएँ निर्धारित करते हैं, हम नियम निर्धारित करते हैं और भूमिकाएँ और नियम रिश्तों की रक्षा करते हैं।
Howard Hendricks Dallas Theological The role, the rules, rules and protect.
तो मान ले कि हाँ, किसी से ऐसा कहते हैं कि आपका सेवकाई छोटे बच्चों के लिए है, आपको माध्यमिक छात्रों की सेवा नहीं करनी है, आप हाई स्कूल के छात्रों की सेवा नहीं करेंगे, आप छोटे बच्चों की सेवा करेंगे।
So we would say to someone, your ministry not ministering to secondary ministering to young. That's the
यही अपेक्षा की गई है। हम नहीं चाहते कि आप अन्य सेवकाई करें, हम चाहते हैं कि आप उन छोटे बच्चों के साथ रहें।
we want you to be.
इसलिए हम उन्हें दिशा देते हैं और फिर दिशा उनके माध्यम से व्यक्त किया जाता है।
So we give them direction. Then through them.
हम उनके साथ कोचिंग करते हैं, हम उन्हें प्रशिक्षण देते हैं कि वह सेवकाई कैसे करना है।
We bring coaches
हम उनके लिए प्रशिक्षक और सलाहकार को लाते हैं जो उनकी मदद कर सके। हम उन्हें प्रोत्साहित करने के लिए उनका समर्थन करते हैं। लेकिन हम उन्हें यह सौंपते हैं, इसलिए वे उस सेवकाई के लिए जिम्मेदार हैं। लेकिन यहाँ फिर से वही शब्द है, हम उनके प्रदर्शन का मूल्यांकन करते हैं।
Here's the word again. We evaluate their performance.
हम उन्हें यह जानने में मदद करते हैं कि कहाँ उन्हें बढ़ने की आवश्यकता है और वे कहाँ सफल हो रहे हैं।
To know where they need to grow, where they're doing.
प्रेरक के रूप में यीशु का उदाहरण के बारे में सोचें।
The example of Jesus, think about this.
वह पक्के इरादा रखता था, मैं तुम्हें मनुष्यों का मछुआरा बनाऊँगा।
He was very intentional. I will make you
वह एक अगुआ था, वह नेतृत्व कर रहा था।
a leader. He led.
उसका दृढ़ विश्वास था, वह जानता था कि उसे क्या करना है।
He had conviction. He knew what he was about.
मैं यहाँ परमेश्वर की इच्छा पूरी करने के लिए हूँ।
I am here to do the He was resolute.
वह दृढ़ निश्चयी था।
He turned his face I must get
उसने मुड़कर कहा, मुझे यरूशलेम को अवश्य जाना है।
and he glorified God that he did.
और उसने सब बातों के द्वारा परमेश्वर की महिमा किया। तो फिर हमें इस बारे में सोचना होगा, क्या हम अपने सेवकाई में एक पक्का इरादा रखते हैं?
So we have to think about in our ministries, are we intentional?
क्या हम नेतृत्व व्यक्त कर रहे हैं?
Are we expressing leadership?
और क्या हमें इस बात की यकीन है कि हम जो कर रहे हैं वह सही है?
Do we have
जब हम लोगों को सेवकाई के लिए प्रेरित करते हैं तो हमें कुछ विशेष आचरणों पर ध्यान देने की आवश्यकता है।
some attitudes we need to have motivating people practices
उनके साथ वैसा ही व्यवहार करना पड़ेगा जैसा कि हम अपेक्षा करते हैं। मैं यह कहना चाहता हूँ कि हम लोगों को प्रोत्साहित करते हैं क्योंकि हम सोचते हैं कि परमेश्वर उनका उपयोग कर सकता है, लेकिन हम उन्हें हमारे साथ शामिल करने के लिए उन पर अपराध बोध नहीं थोपते हैं।
I'm saying by that is we encourage people we don't guilt. We don't use,
हम लोगों का उपयोग नहीं करते, हम लोगों को स्वेच्छा से आगे बढ़ने के लिए प्रेरित करते हैं।
we motivate
हम जो कर रहे हैं उसके प्रति हम जुनूनी हैं और हम समझते हैं कि अगुआ अगुए को आकर्षित करते हैं। हमें स्वयं के प्रति जागरूकता रखनी होगी।
we have awareness of ourselves, that expression again.
वह अभिव्यक्ति फिर से आती है।
We know our know our leadership, we know their leadership style, understand what their leadership
हम अपनी शैली जानते हैं, नेतृत्व शैली जानते हैं और हम उनकी नेतृत्व शैली को जानते हैं और उन्हें यह समझने में मदद करते हैं कि उनकी नेतृत्व शैली क्या है। फिर हम उन्हें इस सेवकाई का इतिहास समझाते हैं और यह भी कि हमें क्यों लगता है कि वे इसका एक अच्छा हिस्सा बन सकते हैं।
explain to them ministry and why we think can be a good focus is faith not just doing an activity.
हमारा ध्यान विश्वास निर्माण करने पर है। हम यहाँ सिर्फ एक गतिविधि नहीं कर रहे हैं, बल्कि हम उनमें विश्वास उत्पन्न करना चाहते हैं और हम चाहते हैं कि वे भी लोगों में विश्वास उत्पन्न करें जो उनके साथ स्वेच्छा से काम कर रहे हैं।
We want to faith in them. We want them to be building faith in the people who are with them. We want them to understand that we future to be a growing future and we want better in the future what we are doing today.
हम चाहते हैं कि वे इसे समझें कि हमारा भविष्य एक बढ़ता हुआ भविष्य हो और हम चाहते हैं कि जो हम आज कर रहे हैं भविष्य में यह उससे बेहतर हो।
In that sense, develop them and we help looking the future.
उस अर्थ में हम उनका विकास करें और हम उन्हें भविष्य की ओर देखने में मदद करें। और हम इस पर बिल्कुल स्पष्ट हैं कि हमारा दर्शन क्या है, हमारा लक्ष्य क्या है
Clear. Focus is,
और हमारा मिशन क्या है। और फिर चूँकि यह लोगों से संबंधित है, हम उन्हें छूते हैं, इस तरह से नहीं बल्कि हम उन्हें सफलता प्राप्त करने के लिए छूते हैं।
and then relates to people. Again, not this way. We touch them by making them success stories.
लोगों को यह बताकर कि वे कितना अच्छा काम कर रहे हैं, लेकिन हम यह कहने में दृढ़ होते हैं कि हम यही कर रहे हैं और हम इसी ओर आगे बढ़ रहे हैं। और ये सेवकाई यही है।
Is.
Securing commitment.
प्रतिबद्धता को सुरक्षित करना।
Here's Peter Wagner, the father of modern management science, says, the first task of the leader is to make sure that everybody sees the mission, hears it, and lives it.
आधुनिक प्रबंधन विज्ञान के जनक पीटर वैगनर कहते हैं, अगुआ का पहला कार्य यह सुनिश्चित करना है कि हर कोई मिशन को देखे, सुने और उसे जिए। इसलिए एक अगुआ को प्रेरणा या उत्साह की सामान्य समझ पैदा करने की अपनी क्षमता से परे जाने की आवश्यकता होगी, इस पर ध्यान दें, बल्कि दूसरों को उस विशेष चर्च के विशिष्ट दृष्टिकोण के प्रति प्रतिबद्ध होने के लिए प्रेरित करना चाहिए।
A leader, therefore, will need to go beyond his or her ability to create a general sense of motivation or excitement. Notice this. Rather, he or she must mobilize others to commit themselves to the specific vision for that
अगुआ लोगों को भविष्य देखने के लिए और उसमें शामिल होने के लिए तैयार करते हैं।
Leaders are equipping people to see the future
मैं कुछ समय इस पर बिताना चाहता हूँ, क्योंकि यह एक ऐसा पेपर है जिसे सेवकाई में प्रवेश करने से पहले स्वयं का मूल्यांकन करने में मदद के लिए मैंने सेवकाई के अन्य लोगों के साथ मिलकर इसे लिखा है।
I do want to spend a few minutes here because this is a and some other people in ministry and I wrote to help people evaluate themselves before they come into ministry. And I won't read it all, and start at the top.
और मैं इसे पूरा आपके लिए नहीं पढ़ूँगा, लेकिन मैं सबसे ऊपर लिखी गई बातों से शुरुआत करता हूँ।
Self-evaluation of lay ministry.
गैर अभिषिक्त सेवकों के लिए स्वमूल्यांकन।
So we give this to them to say, go in private, read this, meditate on
तो हम उन्हें इसे देकर कहते हैं, जैसे कि आप सेवकाई में शामिल होने के बारे में सोच रहे हैं तो एकांत में जाकर इसे पढ़ें, इस पर मनन करें, इसके बारे में सोचें।
as you think about getting involved in ministry. Ministering to others in the name of Jesus Christ and in the power of the Holy Spirit is one of life's greatest joys.
यीशु मसीह के नाम पर और पवित्र आत्मा की शक्ति में दूसरों की सेवा करना जीवन की सबसे बड़ी खुशियों में से एक है। जो लोग सेवकाई में नेतृत्व की ज़िम्मेदारी संभालते हैं, वे स्वयं की नहीं बल्कि परमेश्वर की महिमा करने की प्रयास करते हैं।
Those who bear the responsibility of ministry leadership endeavor to bring glory to God and not to themselves.
और फिर हम मोटे अक्षरों में कहते हैं, सेवकाई कोई अधिकार नहीं है, यह एक आनंददायक सौभाग्य है।
And then we say in bold print, ministry is not a right, it's a joyous
प्रेरणा उत्कृष्टता के प्रति प्रतिबद्धता और अपने वरदानों के उपयोग की मांग करती है।
Motivation calls for a commitment to excellence and the utilization of one's gifts.
राजाओं के राजा के सेवक के रूप में हम अपने जीवन में उसके लोगों के समुदाय के सामने और उस बड़े समुदाय के लिए जिसमें चर्च स्थापित है, उसके शासन का प्रतिनिधित्व करते हैं।
As the servant of the King of Kings, we represent his rule in our lives and the community of his people and to the larger community in which the church is planted. Now notice this.
अब इस पर ध्यान दें।
To ensure that our kingdom representation is attractive in every way, we evaluate ourselves according to these criteria.
यह सुनिश्चित करने के लिए कि हमारे राज्य का प्रतिनिधित्व हर तरह से आकर्षक हो, हम इन मानदंडों के अनुसार अपना मूल्यांकन करते हैं और आप उन्हें स्वयं पढ़ सकते हैं।
And you can read them yourself.
एक विश्वासी, एक अच्छा सेवक, विनम्र, स्वच्छ वर्तन, एक अच्छी प्रतिष्ठा, कृतज्ञता, संगति बनाए रखना, एक सुरक्षात्मक भावना देना, चर्च की भलाई के लिए अपने पैसों को देना।
Believer, humble, cleanness, good reputation, thankfulness, maintaining fellowship, giving, giving of our money, welfare of the church. The word encouragement.
प्रोत्साहन का शब्द, अगर आप नीचे देखें तो लेखक अज्ञात है।
If you look at the bottom, the author is unknown.
मुझे नहीं पता कि ये किसने लिखा है।
I don't know who wrote this. I wish I did, but I don't.
काश मैंने ऐसा लिखा होता, लेकिन मैं ऐसा नहीं करता। बेशक आत्ममूल्यांकन कठिन हो सकता है।
Self-evaluation, of course, can be difficult.
कुछ लोग अपने आप पर बहुत सख्त होते हैं, दूसरे लोग दर्पण में इतनी देर तक नहीं देखते कि कोई दोष दिख सके।
Some are too hard on themselves. Others do not look in the mirror long enough to see a blemish.
हमें यह याद रखना है कि जब हम इन क्षेत्रों में बढ़ते हैं और सीखते हैं, हमारे पास चिंता का कोई कारण नहीं है।
As we look to remember that when we are growing and learning in these areas, we have no cause for We are all growing in God's kingdom.
हम सभी परमेश्वर के राज्य में बढ़ रहे हैं और सीख रहे हैं। वास्तव में हम में से अधिकांश लोग अच्छे और शानदार दिनों की तुलना में बढ़ने और सीखने वाले दिनों को अधिक याद करते हैं।
In fact, most of us experience better growing and learning days
इसलिए साधारण लोग जो सेवकाई में शामिल होने के बारे में सोच रहे हैं, उनसे हम कहना चाहते हैं कि हम यह समझते हैं कि आप सिद्ध नहीं हैं।
We want to say to people who are thinking about being involved in ministry, lay people, we understand you're not perfect.
हम समझते हैं कि इसमें बढ़ने की संभावना है।
We understand this.
यह सब ठीक है, लेकिन आत्ममूल्यांकन में शामिल रहना जारी रखें।
That's all right. Continue to self-evaluation.
हालाँकि यदि हम अगुआ के रूप में स्वयं को एक या अधिक क्षेत्रों में अत्यधिक कमी पाते हैं तो हम खुद को इस सार्वजनिक क्षेत्र से दूर करते हैं।
However, if we as leaders find ourselves grossly deficient in one or more areas, we remove ourselves from the public arena.
हम परमेश्वर को हमारे जीवन के इस क्षेत्र में हमसे निपटने का अवसर देने के लिए स्वयं को अलग करते हैं। परमेश्वर सभी संतों में इन विशेषताओं को विकसित करना चाहता है, लेकिन हम जो सेवकाई में अन्य लोगों की नेतृत्व करते हैं, इन विशेषताओं के उदाहरण बनने के लिए विशेष रूप से जिम्मेदार हैं।
God seeks to develop these characteristics in all the saints. We who lead others in ministry are especially responsible for modeling these attitudes, lest we bring harm to those
ऐसा न हो कि हम उनको नुकसान पहुंचाएँ जिनकी हम सेवा करना चाहते हैं।
Leaders above all others are careful to see that there is nothing in our lives that causes the brother to stumble.
दूसरों से ज़्यादा अगुआ इस बात पर सावधान रहते हैं कि हमारे जीवन में ऐसा कुछ भी नहीं हो जिसके कारण कमज़ोर भाई को ठोकर लगे।
To this end, our challenge is to hold the mirror of God's word to our lives and judge ourselves.
और इसके लिए हमारी चुनौती है कि परमेश्वर के वचन का दर्पण रखें और अपने जीवन की उचित मूल्यांकन करें।
May the Lord and Savior Jesus Christ help us see ourselves in His light so they can attract others.
दूसरों को अपनी ओर आकर्षित करने के लिए प्रभु और उद्धारकर्ता यीशु मसीह हमें स्वयं को उनके प्रकाश में देखने में मदद करें। एक छोटा सा योगदान भी बड़ा बदलाव ला सकता है। यीशु ने एक छोटे लड़के की पाँच रोटियों से पाँच हजार लोगों को खाना खिलाया। राशि चाहे जो भी हो, आपका योगदान बहुत महत्वपूर्ण है और अत्यधिक सराहनीय है। हमसे www.tvseminary.com में मिलें।